देश में शेहरी विकास को एक नई दिशा देने के लिए केंद सरकार ने एक High-Level Committee सेटप किया था केशव वर्मा के ध्यक्षता में और उसने एक Report दी है बहुत ही detailed report देश में शेहरी विकास को किस तरह से बदला जा सकता है, बेहतर बनाया जा सकता है में साथ खुद केशव वर्मा जी मौजूद है आपने अबन अथारिटी एक नया सेट अप करने की बात कही है राश्ट्रिय स्थर पर और चेट्रिय स्थर पर भी इसको कौन हेट करेगा आपने क्या सिफारिश की है इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा प्रशासनिक धाचा कैसा हो है क्या कौन करेगा क्या करेगा पता नहीं मुझे क्योंकि यह तो हमारे माननी मंतरी जी और सेक्रेटरी साब जो है अर्बन डेवलप्मेंट के वो डिसाइड है लेकिन मैं मानता हूं कि इसका जो चीफ पेटरिन है वो हमारे माननी परदान मंतरी को होना चाहिए क्योंकि अ से वे हो रहा है तो हम हाई कॉलिटी लेके आएंगे अब फिर यह जो एजनसी है यह सारी स्टेट्स को गाइट करेंगी वहां पर भी इस प्रकार की मिरर एजनसी बनानी की दुरुवत है मैंने अपनी कमिटी की रिपोर्ट में कहा है कि दे प्रेजेंट स्ट्रक्चर ऑफ टी वह भी डेवलप कंट्री आप आज देखें वह 75 पर संट जादे डेवलप्ट आप अचीवट एक्नॉमिक ग्रोथ लाइवलिहूर्ट स्किल्स एंट्रिपनेयोर्शिप और कम्मिनिकेशन एवरिटिंग इंदी सिटी तो सिटी में जॉब्स हैं और इन जॉब्स को हमको आइपियस की तरज पर एक और इंडिया सर्विस सेट अप होना चाहिए यह भी एक सुझाव दिया है क्या आइडिया क्या है सोच क्या है इसके पीछे बही सोच सिंपल यह है कि अगर पचास प्रस्तिशत हिंदुस्तान और उसके साड़े आठ हदार शेहर की सर्विस की जरूत है अब देखिए इंजियनिटिश सर्विस है टेली केमिशिन की सर्विस है कई सर्विसे मोग सब उसके और प्लाइनर्टी और स्टेशर देहीं के जरूए ते और इसको जल्दि करने हम मैं मांता हूं कम से कम इसको बहुत करना चाहिए तह ताना क dei मैं तेहलदार पिर तेहलदार पिर एसिस्टेंट कलेक्टर बनते हैं फिर कलेक्टर बनते हैं हम लोगों को अर्बन डेवलप्मेंट की ट्रेनिंग दी नहीं गई है और वह बहुत जरूरी है बिकॉस जो अच्छा काम हो रहा है कभी-कभी तिल लेक है एक्सिडेंट ओव क्रिया गुलगाओं से मेरे कैमरा सही होगी संजय कौशिक के साथ हिमान शुशेकर एंडी टीवी इंडिया